कि दोस्तों आज के टिप्स बहुत यूजफुल है मैं आप सभी के लिए ऐसे कुछ यूजफुल टिप्स लेके आचुके हैं कि इस टिप्स की जरीए आपका काम तो आसान होगा है और दोस्तों साथ ही साथ टाइम भी बचने वाले हैं तो आज में ऐसे अमाजिंग टिप्स तो स्टेश चैली टिप्स को सुरूकर लेते हैं नमस्कार दोस्तों क्राफ Rights &Hola kepada आफ सभी सुआथा पहला है है तो हम दोस्तों चीजाम करते हैं कि अगर हम जो चीजा सित्वाल करते हैं अगर हम उसका किया आप जब था अब बिरेजार के यहां देख से दिख में नीचे से घ्म,ने थेयम जाम,कों आपको छम्मच से नीन और तेल दाल सकते हैं देखिए खाने वाला ही तेल डालना है यह नहीं मसीन का तेल डाल देना है इसमें तो मैंने जरा से तेल डाला हुआ चाहिए सर्चो का या रिफाइंट कोई साभी ओयल डाल सकते हैं आप देख है दो कि लवालयामे के उध्य हो चुकहाँ नाइन पीछे शिया कि दिना पूल आप गमा जाने जूदाई डालारर तो दो यह तोल अशु çू के पिस तरीके से बिल्कुल गमाज देल हो चुका है तो इसको बहुत बहुत देसे श्तना अपने जैश्यम जो साय व्ल इसको da inevitable करते हैं जब भी हम इसमया करते हैrium लिक्विड भी भी इंut जो कि मुझे क्या म्य वर्ट जल रहता है जा जाल देना है एक से दो बंद गुलाब जल डाल देना है तो आप देखेंगे इसी से जो हमारे लिक्विट सिंदूर है काफी अच्छा एक वर्क करेगा और बिल्कुल जैसे कि हम नया खरीते हैं बिल्कुल वैसी रहे गाई यह बिल्कुल भी यह नहीं कि हमारा पतला हो जाए अब इसमें पहले में अम में काफी अंतर है तो मैं इसको कैप लगा कि अच्छी तरीके से करो हुआ जो साइटे में चिपक चुका है इसको में छोडा तेती हैं तो दोस्तों लिक्विट सिंदूर कई ब्रांडिक के आते हैं महेंगे या आते हैं सस्ते भी आते हैं तो कोई कोई महेंगे भी लगाते हैं कोई के सच्टी भी लगाते हैं अब देखे दुबारा मैंने सेख कर लगाया ते काफी अच्छा वर्क कर रहा है बिल्कुल पहले जैसे जिसे की न्यू लाय है उसी तरीके से हो चुका है आई हो दोस्तों की छोटा सट्रीक आप सभी को पसंद की अच्छा यहां अब दोस्तों हम क्या करते है कि इसको कितने वी रग सारा दिन में भी आज़ सूपता है तो कि छोटा सट्रिक यह है कि जब भी सावन आप ट्यालिट वगरा में इस्तेमाल करते हैं तो हमारा सावन तरह सारा दिन की लग तो एक चुटा परले रहे तो मैंने जुए रही के दर्टापर करते है यम जब गेसे हलेुए अब सेका है जो बादरर नेएजिए पाड़र ले दिदी तो आपसे है सेकती है तो मैंने एक चमच की लगबगिक सेट्या डाल दिया है और भी अच्छे को डालने के रखितीा है अब देखे सेक तो कर लिया है अब इसका रीज भी बताऊंगी कोई भी बोटल ले ले लेना है इस प्री की बोटल में मैं इस जो मैंने पाडल का घुल बनाया हुआ ने अब इसको डाल देती हूं अचाये तो आप इसमें दो लॉंग भी डाल सकते हैं या एक इलाइची भी डाल सकते हैं अब इसका कैप लगा लिया है अब इसको मैं आगे की प्रोसेस बता देंको इसको मुझे किस तरीके से इस्तिमाल करना है अब नहीं देखा होगा की बारिष मोसम में हम कपड़े बगरा कैसे रहते हैं आपने देखा होगा कि बहुत जादे आसमेड से लाने लगती है और धीरी धीरी इसमें महेकने लगता है तो कमरे में जैसे कोई रूम फेसर रखता है तो इस तरीके से खाब बुदे करें। so no color resume पाउडर को आप फाणिम डाल खूल, बॉटल में डाल पाद आप इस बहुत अजली तरीके से खुष्बूि खूष्बूि अब देखें आप एक बार जरू ट्राइक करके दिखिएगा जो हम रूम फ्रेशनर लगाते हैं वहीं वर्ग करेगा अब देख लिजे अभी जो को लिट वगरा होते हैं तो पेच के ब्रस यह धकन होते हैं अब क्या करते हैं कि इसको खराब समझ के फेक देते हैं तो दोस्तों आज के बा मेरे पास तेवी खाली था और छोटे तूप पेच्ट का है यह धकन अब चाहे तो बड़े भी ले सकते हैं अब इसको खराबी समझ के फेक देते हैं अब इसका साथ मैं डबल टेप ले लेती हूं अगर डबल टेप नहीं है तो आप फेवी क्यूब भी लगा के इसको इसक इसको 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 इस्तेमाल कर सकते हैं और दोस्तों यह चीज तो बहुत जादे कमपटेबल होता है अजादे तर तो जो जो इसे वह थों कि लिए भी हैट फूल है जी हाँ अब देखिया है रहा हुत ही अच्छा वर कर रहा है तो अब हम क्या करेंगे इस पे हम लाइट छोटे मोटे चीज़ को आपा उस्ते मालों सब्सकी अप्री एक अफोड प्रूसा छाये नीजा़म, Murder Canadian क्रेटर वगरा और लाइटर वगरा बहुत इज़ी तरीके से आप इसमें हैं कर सकते हैं आए होग दोस्तों कि छोटा से ट्रीक है अगर कैप जादे है तो इस काइब की कौन्स्ट भी बढ़ा सकते हैं इसमें बच्चों का टाई बेल्ट जो भी चोटे-मूटे चीज है ने उन्हें सबको भी आप इसमें हैंक कर सकते हैं तो उम्हेट करते हूं दोस्तों ट्रिक पसंद आएगे वीडियो को लाइक भी कर देजिए चैनल पहले बार सब्सक्राइब भी जरू कर लिजिए अब देखिए दोस्तों क्या होता है कि जब भी हम खाना कभी बनाते हैं तो गै करना है कि अबने हाथों को डाल के इसकी ऊपर अच्छी तरीके से रब कर लेना है लेप लगा लेना है जैसे कि हम इस तरीके से लगाती है बस यह हमारा चोटा चीड़ीक है दोस्तों इस ट्रीक को आप वार जरू करके दीखिये जिसे चूले पर एक भाणा बनाते है अब को आप एक बार जरू ट्राइब किजिए अब देखिए मैंने कुकर को पलट दिया है बिल्कुल भी इसमें से नहीं निकला है तो उम्यत करती हूं दोस्तों कि आज के छुटे छुटे चुटे टीप और आप कुछ इसमें से पसंद आया होगा वीडियो को लाइब कर पिल्कुल भी हमारा बरतन नहीं जलता है तो दोस्तों इस ट्रीक को आप एक बार जरू ट्राइब करके दिखिएगा पसंद आता है वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा चैनल पहले पर सब्सक्राइब मिलते हैं इसी तरीके से एक नेक्स वीडियो में